हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस video में बात करेंगे बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में और शुरुआत करने वाले हैं दोस्तों इस video में kSolves से। तो दोस्तों kSolves के आज Q3 नंबर्स निकल कर आने वाले थे और नंबर्स निकल कर आ चुके हैं। अगर आप स्टॉक को देखेंगे तो नो डाउट ये स्टॉक अपने आप में काफ़ी दमदार रहा है, बिकॉज जो रिटर्न्स डिलीवर कर रहे हैं इसने काफ़ी कम समय के अंदर ये काफ़ी शानदार है और काफ़ी बढ़िया मूव देखने को मिला है। ज़रूर पिछले कुछ समय से थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है, बट उसके बावजूद भी अच्छे खासे रिटर्न्स कंपनी डिलीवर करे अपने इन्वेस्टर्स को। तो अब नंबर्स किस तरीके के निकल कर आए, चलिए अब चलिए ये देख लेते हैं। सो दोस्तों ये kSolves के नंबर है। कंपनी का दोस्तों जो सेल पिछले साल तक करीबन 20 करोड़ का था, वो बढ़कर अब 28.2 करोड़ का हो चुका है, यानी ऑलमोस्ट 39% का इंक्रीज हमने नोटिस करा है कंपनी के सेल्स के अंदर। कंपनी की दोस्तों जो सितंबर क्वार्टर में करीबन 25.9 करोड़ का दोस्तों सेल था, वो बढ़ के 28.2 करोड़ हो चुका है, यानी क्यू ऑन क्यू भी कंपनी की जो सेल है उसमें ग्रोथ देखने को मिला है। जो कंपनी का दोस्तों नेट प्रॉफिट है वो करीबन 6.13 करोड़ का था पिछले साल, जो बढ़कर 8.84 करोड़ का हो चुका है। एंड जो प्रीवियस क्वार्टर में करीबन कंपनी का 8.26 करोड़ का प्रॉफिट था, वो बढ़कर 8.84 करोड़ हो चुका है। 44% का इंक्रीज कंपनी के साल भर साल दोस्तों मुनाफा में मुनाफे में देखने को मिला है। एंड जो कंपनी का प्रीवियस जो ईपीएस था करीबन पाँच रुपये सत्रह पैसे का, वो बढ़कर सेवन पॉइंट फोर सिक्स का हो चुका है और इससे पहले सिक्स पॉइंट नाइन सेवन का था, जो और बढ़ के सेवन पॉइंट फोर सिक्स हो चुका है। तो कंपनी के नंबर्स में साफ साफ आपको देखने को मिलेगा कि कंपनी ने काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस दिखाई है फिर से फंडामेंटली, और कंपनी के नंबर्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहे हैं। अगर मैं बात करता हूँ मार्जिन्स की, तो इस बार ज़रूर दोस्तों कंपनी की मार्जिन थोड़ी सी कम आई है। पिछली बार 43.36 थी, उससे घट के 42.38 हो चुकी है, बट कुछ खास बड़ी गिरावट नहीं है मार्जिन्स में। ये पिछले साल तक जो मार्जिन थी वो करीबन 40.88% की थी, तो वहाँ से तो कंपनी की मार्जिन्स लगातार सुधर ही रही है। और ज़रूर इस क्वार्टर में कंपनी के मार्जिन्स में थोड़ा सा आपको आ, कमी देखने को मिली है, एज सच बाकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और लगातार दोस्तों ये जो कंपनी है वो लगातार बढ़िया परफॉर्मेंस कर रही है। और आप खुद नोटिस कर सकते हैं कि इस कंपनी का जो नंबर्स रहे हैं कि एक समय पे दोस्तों कंपनी मार्च दो हज़ार सोलह में, पंद्रह में, सोलह में कुछ रेवेन्यू नहीं कर रही थी, 1 करोड़ 2 करोड़ का कर रही थी। और वहाँ से दोस्तों कंपनी का जो सफ़र चालू हुआ, आज कंपनी अगर आप टीटीएम बेसिस पे देखेंगे तो 100 करोड़ के आंकड़े तक पहुँच चुकी है। तो लगातार ये जो अर्निंग्स पेश कर रही है वो काफ़ी बढ़िया है, ग्रोथ लगातार नजर आ रही है कंपनी के नंबर्स में, इसलिए स्टॉक ने भी इतना शानदार मूव दिखाया है। और एक और दोस्तों जो खास बात है वो ये कि कंपनी ने सेकंड इंटरिम डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है of rupees seven point five zero rupees per share, यानी कंपनी एक शेयर में आपको साढ़े सात रुपये का डिविडेंड देती हुई नजर आएगी। और कंपनी ने बताया कि दोस्तों जो इसकी डेट होने वाली है वो क्या होने वाली है आप देख सकते हैं। कंपनी ने कहा है कि जो इसकी रिकॉर्ड डेट है वो होगी दोस्तों ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी, तो 26 जनवरी रिकॉर्ड डेट है और साढ़े सात रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड भी कंपनी द्वारा दिया जाएगा। तो नो डाउट ये इन्वेस्टर्स के लिए एक और बढ़िया बात हो गई कि कंपनी डिविडेंड भी आपको पेश करती हुई नजर आने वाली है। नंबर्स तो लगातार कंपनी बढ़िया पेश कर ही रही है। तो kSolves नो डाउट देखिए बढ़िया कर रहा है, मतलब इसमें कोई डाउट नहीं है, कंपनी की परफॉर्मेंस, कंपनी की अर्निंग्स लगातार दिख रही है।
टेक्निकली भी अगर आप स्टॉक को देखेंगे तो दोस्तों स्टॉक के अंदर ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा आपको रेजिस्टेंस फेस होता हुआ देखने को मिल रहा है। ज़रूर एक लेवल था जहाँ से दोस्तों यहाँ पर गिरावट देखने को मिली, बट स्टॉक ने एक शानदार यू शेप रिकवरी मार दी और फिर से दोस्तों स्टॉक बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। रेजिस्टेंस कौन सा है? रेजिस्टेंस दोस्तों ऊपर में है 1460 का। अगर एक बार उसको क्रॉस कर देगा तो बिल्कुल यहाँ पर तेज़ी बनती हुई नजर आएगी। नीचे में सपोर्ट है करीबन 1175 के आसपास का, जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, जो नहीं टूटेगा मेरे हिसाब से। एंड बाकी स्टॉक में तेज़ी तो देखने को मिली रही है और कल लगता है ये कि बढ़िया करता हुआ नजर आएगा। लेट्स सी कितना स्टॉक चल पाता है। सेकंड फ्रेंड्स बात करते हैं HappiestMinds पे। तो आज नंबर्स का रिएक्शन देखने को मिल गया, जो कंपनी के खराब नंबर्स निकल कर आए उसका रिएक्शन साफ साफ स्टॉक पे देखने को मिला है। आज स्टॉक चार परसेंट से ज़्यादा टूटता हुआ नजर आया, करीबन eight hundred and eighty eight point five पे जाकर दोस्तों HappiestMinds ने क्लोजिंग दी, almost thirty seven point two zero rupees की गिरावट नजर आई। HappiestMinds अगर लास्ट छः महीने में भी आप देखेंगे तो कोई परफॉर्मेंस नहीं है, पिछले एक साल में भी कोई परफॉर्मेंस नहीं है। एंड जब से दोस्तों ये लिस्ट हुआ है तब से आप कह सकते हैं बल्कि एक सौ सैंतालीस परसेंट रिटर्न है, बट जिनके द्वारा भी इन लेवल्स पर बाय किया गया बिल्कुल हाइस पे, आज तक उनके पैसे अभी तक रिकवर नहीं हो पाए। तो ये अपने आप में देखिए HappiestMinds अपने आप में देखिए कंपनी के प्रमोटर शानदार है, बट जो बिजनेस है वो उतना आ, कह सकते हैं पेस नहीं पकड़ पा रहा है। एंड वही बार बार देखने को मिलता है जब भी दोस्तों कंपनी की अर्निंग्स निकल के आती है तो डिसअपॉइंटमेंट हाथ में आता हुआ नजर आता है। और एक्जैक्टली फिर से ऐसा ही हुआ, जो जब नंबर्स निकल कर आए तो आज भी दोस्तों बाजार ने इस नंबर्स को कुछ भी खास तवज्जो नहीं दी, स्पेसिफिकली मैं ये कहूँगा। और बिल्कुल आज जो उसकी प्रीवियस लो थी, सॉरी जो प्रीवियस क्लोज थी वो था करीबन nine hundred twenty five point seven zero rupees का, लेकिन स्टॉक आज ओपन ही नौ सौ सत्रह पे होता है। उसके बाद नौ सौ बीस रुपये का जरूर हाई लगाया, लेकिन आठ सौ सत्तर के आसपास का eight seventy two to be precise उसका लो लगा। एंड स्टॉक हम कह सकते हैं eight hundred and eighty eight point five zero पे क्लोजिंग दिया है। तो लगातार गिरावट हमको देखने को मिल रही है और अब नंबर्स का रिएक्शन भी आज काफ़ी हार्श देखने को मिला। ऐसा हो क्यों रहा है? जस्ट बिकॉज दोस्तों कंपनी के जो नंबर्स है वो डेफिनेटली एक्सपेक्टेशन से भी नीचे आ रहे हैं। जैसे कि अगर यहाँ पे आप देखेंगे जो कंपनी का रेवेन्यू एक्सपेक्टेड था वो करीबन 413.63 करोड़ के आसपास का था, लेकिन आता कितना है 409 करोड़। जो कंपनी का अर्निंग पर शेयर था चार रुपये का एक्सपेक्टेशंस था, बट 3.91 पर आता है, तो ऑलमोस्ट 2.30% कम निकल कर आया। ऐसा नहीं कि सिर्फ इस प्रकार हुआ है, ये लगातार देखने को मिल रहा है और लगातार दोस्तों कंपनी एक्सपेक्टेशन से नीचे परफॉर्मेंस कर रही है, जिसका रिएक्शन जो है वो स्टॉक में आपको हमेशा देखने को मिल जाता है। अगर आप कंपनी के मैनेजमेंट को समझेंगे तो कंपनी के मैनेजमेंट क्या कह रहे हैं, कंपनी के मैनेजमेंट साफ साफ ये कह रहे हैं कि इंडियन मार्केट अभी मतलब इज अ कंसर्न, मतलब अच्छा ग्रोथ दिखा रहा है, लेकिन याद रखिएगा इंडियन मार्केट इनके लिए सेकंड मार्केट है। सबसे प्राइमरी जो मार्केट है इनका वो है यूएस का मार्केट, राइट। तो यू जो after the US the it's the second largest market for us, उनके द्वारा ये बात कही गई। वो शो कर रहा है, लगातार ट्रैक्शन दिख रहा है वहाँ पर with new logo sign ups that we have done this year. उनका मानना है कि आई I mean mean, जो इंडिया है और उसके जो वर्टिकल्स है लाइक मैन्युफैक्चरिंग और इंडस्ट्रियल, वहाँ पर हम बढ़िया कर रहे हैं, which are going well for us, ऐसा कंपनी के द्वारा साफ साफ कहा गया। बट मेजरली देखिए इंपॉर्टेंट यही है कि वो नंबर्स पे आपको रिएक्शन देखने को मिले, रिफ्लेक्शन देखने को मिले, तब जाकर देखिए कंपनी का, कंपनी के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है शेयर होल्डर्स की वेल्थ क्रिएट होना, जो अभी हम कह सकते हैं नहीं हो पा रही है। कंपनी ने कहा है कि जो उनकी गाइडेंस है, right, we would like twenty two to twenty four percent guideline, उनका ये होप है कि वो कंटिन्यू करेंगे beating it as we have done for the past fifteen और सिक्सटीन क्वार्टर्स, ऐसा कंपनी ने कहा है। बट ठीक है, गाइडेंस कंपनी की ठीक है, but all and all important यही है कि नंबर्स कंपनी के इन लाइन आ जाए ताकि कम से कम स्टॉक में भी उसका रिएक्शन देखने को अच्छा मिले। अगली दोस्तों बात करते हैं विप्रो के ऊपर। तो आज विप्रो में कह सकते हैं कुछ खास गिरावट देखने को नहीं मिली, बल्कि हम कह सकते हैं आज आईटी में शुरुआत में गिरावट थी, बाद में थोड़ी बहुत रिकवरी देखने को मिली और रिकवर यहाँ पर भी साफ साफ आपको देखने को मिलेगा विप्रो हुआ। जैसे कि देखिए ओपन हुआ था ऑलमोस्ट 482.40 पे जिसका प्रीवियस क्लोज था, और उसके बाद 468 तक का लो क्रिएट हो गया, बट उसके बाद 489 तक स्टॉक जाता हुआ नजर आया और, और कह सकते हैं अच्छा मूव देखने को मिला। बट फिर से दोस्तों विप्रो में अभी यही है कि नंबर्स तो ठीक निकल कर आ गए, बट क्योंकि देखिए दो तीन दिनों में जिस तरीके से बाजार गिरा उसका रिएक्शन यहाँ पर भी तगड़ा ही देखने को मिला और स्टॉक भी ठीक ठाक करेक्ट हुआ, क्योंकि वहाँ पर भी जो तेज़ी थी वो सस्टेन नहीं कर पाया जो इसके नंबर्स में तेज़ी देखने को मिली और स्टॉक फिर नीचे आ गया। बट इंपॉर्टेंट क्या है वो यही है इसके आने वाले प्लान्स। और विप्रो कह रहा है कि वो बहुत ज़्यादा बिट मोर ऑप्टिमिस्टिक है किससे, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर से, जब क्लाइंट स्पेंड करेंगे मोर ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। जी हाँ, कंपनी एआई से काफ़ी ज़्यादा उम्मीद लगाकर बैठी हुई है, क्योंकि यहाँ पर इससे ऑपरेटिंग कॉस्ट रिड्यूस होने वाली है। और the head of the Indian IT firms America's two businesses told Reuters on Wednesday, ऐसा बेसिकली कंपनी को कहा है। मतलब हम ओवरऑल ये कह सकते हैं कि कंपनी को एआई से काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस है। इनकी जो क्लाइंट कन्वर्सेशंस भी हो रही है वो भी यही हो रही है कि किस तरीके से कॉस्ट सेविंग एफर्ट्स यहाँ पर लगाया जाए और कंजर्वेशन हो रही है एवरी टाइम अबाउट एआई। ऐसा दोस्तों कंपनी के कंपनी के कह सकते हैं इंपॉर्टेंट पर्सन ने कहा। एंड कंपनी मोर ओवर देखिए जो काम कर रही है वो इसी पे कर रही है कि किस तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिले, ट्रांसफॉर्मिंग हो रहा है, क्लाउड का बिजनेस बढ़िया करता हुआ नजर आएगा, रिकॉग्नाइज में होगा कौन सा एडवांटेज ऑफ एआई, तो इन सब के ऊपर कंपनी का फोकस है। एंड इसीलिए दोस्तों कंपनी लगातार होपफुल है कि आने वाले समय के अंदर कंपनी का इस जो सेक्टर मतलब जो एआई है बेसिकली वहाँ से अच्छा खासा कंपनी को रेवेन्यू भी जनरेट होगा, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस कंपनी आकर चल रही है। तो लेट्स सी होता क्या है, बट ये अच्छी बात है कि देखिए कंपनी होपफुल है कि हाँ ये जो एआई है उससे कंपनी का बिजनेस और ग्रो करता हुआ नजर आएगा। लेट्स सी उसका नंबर्स पे, और नंबर्स तो अभी कह सकते हैं अभी तो कंपनी ने इतना बिजनेस भी ग्रो नहीं कर पाया एआई का, बट ओवरऑल ये है कि देखिए आईटी कंपनी है तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से फ़ायदा होने की एक्सपेक्टेशंस पूरी है और इसीलिए विप्रो भी इस पर होपफुल है। अब बात करते हैं दोस्तों एनएचपीसी से। तो एनएचपीसी का ऑफर फॉर सेल खुला और ऑफर फॉर सेल जब भी खुलता है ऑब्वियसली बात है स्टॉक में एक गैप डाउन आपको देखने को मिलेगा। एग्जैक्टली आज ऐसा ही हुआ। स्टॉक का प्रीवियस क्लोज था 73 का और 69 का दोस्तों इसका आज ओपनिंग है। बट उसके बाद स्टॉक में हमको थोड़ा बहुत रिकवरी देखने को मिला। स्टॉक का जो हाई था आज 72.15 का था और कह सकते हैं काफ़ी रिकवर हो गया था शेयर। 70.70 पे ज़रूर दोस्तों ट्रेड कर रहा था एट 330। बट ये बात अच्छी है कि स्टॉक में रिकवरी देखने को मिली। एक समय पे छः सात परसेंट नीचे था और उसके बाद अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली।
एंड क्योंकि देखिए ओएफएस को अच्छा रिस्पांस मिला तो सरकार एडिशनल वन परसेंट स्टेक यहाँ पर बेचती हुई नजर आएगी NHPC as OFS gets overwhelming response. तो बिल्कुल, लेकिन लगातार सरकार ऑफर फॉर सेल लेकर आ रही है सारे पीएसयू कंपनीज का और उनको काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिलता है। एग्जैक्टली यहाँ पर भी सेम हुआ, आज ऑफर फॉर सेल खुला था और सरकार ने अपना ग्रीन शू ऑप्शन एक्सरसाइज करने का बात कह दिया है, जस्ट बिकॉज क्योंकि देखिए रिस्पांस काफ़ी बढ़िया है, इसलिए एडिशनल वन परसेंट स्टेक यहाँ पर बेचती हुई सरकार नजर आएगी इसके अंदर। दोस्तों अभी भी अगर स्टॉक में देखा जाए तो डेफिनेटली अपनी फ्लोर प्राइस सिक्सटी सिक्स रुपीज़ से ऊपर ही ट्रेड कर रहा है और सरकार ने दोस्तों टू पॉइंट फाइव परसेंट स्टेक जो है वो बेच बेचना चाहा है और ये जो है एक डिस्काउंट पे था ऑलमोस्ट टेन परसेंट के, बट यहाँ पर गवर्नमेंट ने साफ कह दिया कि अब एक परसेंट और स्टेक सरकार बेचती हुई नजर आएगी। और कल दोस्तों ये जो स्टेक है वो खुलेगा फॉर द रिटेल, तो लेट्स सी कितना रिस्पॉन्स मिलता है। आज ऑलमोस्ट दोस्तों सब्सक्राइब हुआ है फोर हंड्रेड एंड थ्री परसेंट, तो एक शानदार रिस्पॉन्स हम कह सकते हैं पहले दिन देखने को मिला है। अब दोस्तों एक आखिरी कंपनी के बारे में बात कर लेते हैं जिसने बोनस अनाउंस किया है आज और उसका नाम है डीआरसी सिस्टम्स। सो दोस्तों डीआरसी सिस्टम्स ने जो बोनस अनाउंस किया है वो है ratio in the ratio of two is to one, यानी आपको दो नए बोनस शेयर कंपनी इशू करेगी हर एक इक्विटी शेयर आपके पास अगर होता है तो। और ये कंपनी ने आज साफ साफ अनाउंस कर दिया है। कंपनी ने जो इसकी रिकॉर्ड डेट रखी है वो दोस्तों रखी है करीबन ट्वेंटी सेवन फेब, तो सत्ताईस फरवरी होने वाली है डीआरसी सिस्टम्स के बोनस की रिकॉर्ड डेट। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this.